नमस्कार दोस्तों, आपका अपना YouTube channel Eagle Ayurveda पर एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, इस पेड़ को आप देखे ही होंगे, यह आयुर्वेद की बहुत बड़ी औषधि है। यह जड़ी बूटी का नाम बेल है। दोस्तों, रतौंधी की बीमारी में यह बेल रामबाण औषधि है। बेलपत्र धार्मिक कार्यों में प्रयोग में लाया जाता है। दोस्तों, इसका फल भी हमारे स्वास्थ्य के लिए बेहद लाभकारी है। दोस्तों, रतौंधी होने पर रोगी को सूरज ढलते ही दूर की चीज़ें धुंधली दिखाई देने लगती है। रात होने पर रोगी को पास की चीज़ें भी दिखाई देती है। इस रोग की चिकित्सा से अधिक विलंब किया जाए तो रोगी को पास की चीज़ें बिल्कुल दिखाई नहीं देती। रोगी तेज रोशनी में ही थोड़ा बहुत देख पाता है। रतौंधी के लिए आप आयुर्वेदिक जड़ी बूटी का प्रयोग करके इसको जड़ से खत्म कर सकते हैं। इसके लिए आप 10 ग्राम ताजे बेल पत्रों को सात नग काली मिर्च के साथ पीसकर 100 ग्राम जल में छानकर 25 ग्राम मिश्री या शक्कर मिलाकर सुबह शाम पिएं तथा रात्रि में बेल के पत्रों को पानी में डुबाकर रख दें और सुबह होते ही इसी पानी से आंखों को धोएं। ऐसा करने से रतौंधी में लाभ होता है। इसके अलावा 10 ग्राम बेलपत्र का रस, गाय का घी 6 ग्राम, कपूर 1 ग्राम, तांबे की कटोरी में इतना रगड़े कि काला सुरमा बन जाए, इसे आंखों में लगाएं और प्रातःकाल गौमूत्र से आंख को धोएं। ऐसा करने से रतौंधी की बीमारी में आपको लाभ होगा। दोस्तों, दुनिया भर की दवा खाने से अच्छा आप रतौंधी की परेशानी में बेलपत्रों का उपयोग करें, आपको इससे ज़्यादा लाभ होगा और बीमारी भी जड़ से खत्म होगा। दोस्तों, इसी प्रकार की आयुर्वेदिक जड़ी बूटी की जानकारी के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर भी करें।